किस किस के यहाँ मसूर की दाल के साथ साथ मसूर की सब्ज़ी भी खाई जाती है। हमारे यहाँ तो मसूर की सब्ज़ी भी खाई जाती है और बहुत सारी जो सब्जियाँ हैं ना, उसमें ये डालकर भी बनाई जाती है। तो आज हमने बनाए हैं dahi wali masoor, जो कि हमारे यहाँ का बहुत ज़्यादा फेमस है। दही डालकर बनाते हैं मसूर की सब्ज़ी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है मसूर। मसूर दो तरीके की होती है, एक छोटी वाली और एक बड़ी वाली। तो ये है बड़ी वाली। बड़ी वाली भिंगाने में ना बहुत आसानी से भिंगाती है, आधे घंटे में ही भिंगाती है बड़ी वाली जो मसूर होती है। और छोटी वाली जो होती है ना, वो थोड़ा सा टाइम लगता है। तो यहाँ पर मैंने आधा घंटा पहले ही भिंगाया है ये। जब भींग जाती है तो ये देखिए दो टुकड़े हो गए दाल की तरह और इसकी छिलका उतर आई। बस हमें इतना ही भिंगाना है, इसे एकदम से उबालना भी नहीं है, जैसे दाल उबालते हैं इस टाइप की नहीं उबालना है। अब यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ कि इसमें क्या क्या डलेगी। एक टमाटर डालेंगे और दही आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। और ये है दही है, थोड़ा सा दही लिया है मैंने। और ये है प्याज और हरी मिर्च, जिसे मैंने स्लाइस में काट लिया है प्याज को। अब यहाँ पर मैंने ऑयल डाला था, ऑयल में ये मेथी डाल देंगे। मेथी अच्छे से लाल हो जाए उसके बाद जो प्याज और हरी मिर्च है वो डाल देंगे। और इसे हमें ज़्यादा देर तक जलाना नहीं है, पकाना नहीं है प्याज को, क्योंकि मसूर भी इसके साथ जब डालकर हम पकाएंगे, फ्राई करेंगे इस तरीके से, तो प्याज थोड़ा सा और जल जाता है, इसलिए हमें प्याज को जलाना नहीं है। साथ में ही इस तरीके से पकाना है। पाँच से दस मिनट के लिए भूनेंगे अच्छे से ढक ढक कर, ताकि जो मसूर है वो अच्छे से भून जाए। इस तरीके से अच्छे से भूनेंगे। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है dahi wali masoor. अब इसमें हम डालेंगे एक टमाटर। अच्छा लाल पकी हुई टमाटर होनी चाहिए। अब फिर से ढककर हम ये पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। ऐसे ढककर पकाते रहना है जब तक आपके टमाटर गल ना जाए। अब इसमें मैंने डाला है नमक, हल्दी, जो बेसिक से मसाले होते हैं वही लाल मिर्च वगैरह, ये सब कुछ डाल देंगे। फिर अच्छे से ये पकाएंगे। इसमें मैंने प्याज ऐड किया है और हमारे घर प्याज ऐड भी नहीं करते हैं, सिर्फ जो मेथी की तड़का होता है ना उसी से ही पकाते हैं। तो ये आप प्याज भी स्किप कर सकते हैं अगर प्याज नहीं खाते हैं तो। बिना प्याज के भी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। फिर इस तरीके से हमारे मसाले तैयार पक जाती है। उसके बाद हम इसमें ना दही डालेंगे। दही आप अपने अनुसार डाल सकते हैं, आपको अगर ज़्यादा पसंद हो खट्टा तो आप ज़्यादा डालें, अगर कम पसंद हो तो कम डालें। यहाँ पर मेरे बच्चों को ज़्यादा खट्टी पसंद नहीं है, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही डाला है इसमें।
फिर ये पकाएंगे ढककर। दही डालते समय ये ध्यान रखें कि इसे चलाते ही रहना है, छोड़ देंगे तो थोड़ा सा फट जाता है दही। तो अब इसमें मैंने थोड़ा सा ग्रेवी के लिए पानी डाला है, क्योंकि चावल के साथ खाते हैं, रोटी के साथ कम अच्छी लगती है ये वाली जो सब्ज़ी है। खट्टी चीज़ें ना चावल के साथ ज़्यादा टेस्टी लगती है मुझे पर्सनली। किस किस को पसंद है खट्टी चीज़ें चावल के साथ, ज़रूर कमेंट करके बताइए। अब यहाँ पर मेरी जो मसूर की सब्ज़ी है बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है खाने के लिए। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर ये रेसिपी शेयर कीजिए। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है और आप भी एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।